बूर्णिंग स्टुडेंट देखिए मैं आज आप लोगों को एक्सराइज 6.2 बताओ ग्लास सेकेंड एक्सराइज 6.2 कल मैंने आप लोगों को एक्सराइज 6.1 में बताया था अब यह है वर्ड प्रॉब्लम में है देखिए राजा और नोहित है 236 मार्वल्स इच मतलब राजा के पास भी 206 कंचे है और नोहित के पास भी 236 मार्वल्स है तो देर फ्रेंग अमर ब्रॉड 341 मार्वल्स मतलब राजा के पास 236 है और वोहित के पास भी 256 है लेकिन उनका एक दोस्त जो है अमर अमर वो जो है इतल्यार मार्वल 341 तो how many marbles were there in all? में उन लोगों के पास पूरे कितने marbles कितनी कंचे कितनी गोलिया हैं तो क्या करेंगे? पहले तीनों को add कर देंगे तो जितना आएगा वहीं उतना ही उनके पास marbles होगा तो कैसे करेंगे? इसको पहले लिखिए राजा राजा नाम है राजा है राजा है इतने marbles से उनके पास 236 ओके? और वोहित के पास भी है या पर लिखीजे या डाजा है राजा नाम है राजा के पास 236 marbles है और वोहित के पास ही? तो वोहित है तो हुआ है 236 marbles म- A-R-E-L-E-S इसके इसमें ही होगा अब उनका एट फ्रेंट है अमन उसके पास को कितने कांच खरीद के लिए आया 340 A तब इसके रिखेंचे लिखेंगे 340 A Marbles M-A-R-D-L-E-S कौन लाया Amal Amal ना मैंना तो Amal एगी A-M-A-N Amal है यादा बॉर्ट हो गया कितना हो गया आग इसको क्या करेंगे एड़ करना है ठीक है तो आप दिखिए एड़ करना है Once, Once, एक साथ 10, 10, 6, साथ 100, 100 एक साथ तो Once में है 6 6, 8 तो 6, 6, 12 होता है और 12 में 1 प्लस करेंगे तो 20 मैं एड़र्टिया से लिखा जाता है मैंने आपको हमेशा बताया है कि Right Hand Side वाला यहां रगेगा, 0 और 2 जाएगा, यहां तो 3, 3, 6 6, 4, 10 हो गया 10 और यह कितना है 2, 12 तो 12 का 2 यहां हो गया और 1, यहां हो गया तो 2, 2, 4 4, 4 और 3 कितना हो गया, 7 और यह 4, 8, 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 9, 9, 9, 9, 10 ठीक है, अब आशर आप लिखेंगे answer में there are there are 820 marbles in all इहा हुआ सब को टेखी जे अब नेक्स मैं बताती हूँ यह हो गया clear समझ में आ गया देखी आपकी बुक में 4 प्रॉब्लम है 2 प्रॉब्लम मैं बताती हूँ और 2 प्रॉब्लम मैं आप लोग homework में करेंगे ठीक है तो दूसरा मैं बता रही हूँ यह आप लोगों का next question है Manju had 112 cells ठीक and which sheep बेख अप at the which Manju के पास 112 cells है sheep जिस बोलते है उसने जो की beach मतलब समुठ के किनारे से उठाया Manju ने 112 sheep कोंगे जो है उसने समुठ के किनारे से उठाय then फिर then 187 more cells पहले उसने 112 sheep उठाया फिर कितने उठाया 187 more जान उठाया तो how many cells had sheep मतलब उसने कुल कितने पहले उसने कितने उठाया 112 फिर 187 फिर उसने कितने shape cells उठाये यह आप बताना क्या करेंगे पहले आप पहले आप इसको 187 and 112 को add करेंगे ठीक है तो पहले इसको add करें जितना रिजल्ट आएगा उसने ship समोथ के किनारे से उठाये तो पहले लिखिए once tens and hundred तो 112 one tens and two ones had manju had 112 ships and more और बसर नहीं लिखिजे one gather she then picked up picked up 187 seven तो क्या इसको आप करेंगे इसको add करेंगे seven और two two seven होता है nine eight one nine and seven to nine eight one nine and one one two makes उसने 299 cells ship जो है भोबा जो है उसने समोथ के किनारे से उठाया manju had 112 12 cells क्या लिखिजे cells s-h-e-double-l-s cells first one उसने 112 cells लिए फिर बात में उसने 187 cells लिए then आप उसको add करेंगे seven to nine and eight one nine and one one two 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 hundred ninety nine ship उसने picked की तो आपको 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 लिखना है how many cells had she picked तो लिख इजे ship she picked answer she picked two hundred ninety nine marbles ओके clear हुआ देखिए exercise six point two में four word problem दिये गए है दो मैंने आप लोगों को solve करके बता दिया और दो आप घर से solve करेंगे आई बाँ समझ में करके copy में note करेंगे आज exercise six point two आपको का finish हो गया कल मैं आप लोगों को exercise six point three बताऊंगी आया समझ में समझ में आ रहा है ना देख लिजे ऐसा ही next one question number three and question number four question number three है there were three hundred ninety seven words on a tree एक पेर पर three hundred ninety seven चिडिया three after some time कुछ देर बाद five hundred ninety seven more big word join them मतब एक पेर पर three hundred ninety seven थी और थोड़ी देर में five hundred ninety seven चिडिया और आ गए तो हाँ में वर्ट्स वर देर अन थी इन तोटल तो आप क्या करेंगे three hundred ninety seven and five hundred ninety seven को प्लस कर देंगे उतना ही पर पर चिरिया थी four है सचिन काउंटे six hundred twenty one small cars and three hundred fifteen big cars on the road what is the total number of cars that she counted देखिए उसने पहले six hundred twenty one चोटी गाडिया काउंट की और फिल three hundred fifty one बड़ी गाडिया काउंट की तो उसने कुल कितने गाडिया काउंट की आप दोनों को प्लस करेंगे जो रिजल्ट आएगा आपको उसका आसर लेगी ठीक है और कल next मीडियो में मैं आप लोगों को कल six point three बताऊ नहीं ओके मेहनत से पढ़िए और फिर उसके बाद उसको पढ़िए और फिर खेलने जाए ओके